क्या आप सिविल जज, सेशन जज, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज बनना चाहते हैं? तो DKDUBEY.COM ऐप जरूर डाउनलोड करें प्ले स्टोर से। हमारी ऐप के स्टोर सेक्शन में आपको मिलेंगे हिंदी, इंग्लिश, मिक्स लैंग्वेज के courses for all judiciary exams, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं ऑनरेबल हाई कोर्ट के एक ऐसे जजमेंट की जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जजमेंट तो नहीं कहेंगे, बेल ग्रांट करते समय कमेंट किया। उस कमेंट को पूरे देश की मीडिया ने अच्छे से उठाया। ज़्यादातर जो लॉ की पोर्टल चलते हैं उन पोर्टलों ने उसको उस, उस कमेंट को दिखाया। शायद उस कमेंट का सेलेक्टिव पार्ट उन्होंने दिखाया जो कि उनको पूरा दिखाना चाहिए था। मुझे नहीं लगता कि उन्होंने वो ऑब्जर्वेशन भी भी बताने की कोशिश की जो ऑब्जर्वेशन एक्चुअली कोर्ट ने किया। मैं आपको बताऊं कि हमारे यहाँ की सेलेक्टिव मीडिया भी बहुत कुछ गड़बड़ करती है। कैसे गड़बड़ करती है? सेलेक्टिव मीडिया ये गड़बड़ करने की कोशिश करती है कि जो स्टेटमेंट कोर्ट का आता है उस स्टेटमेंट को आधा, जितना उनके मतलब का होता है उतना वो पब्लिश करते हैं देश की फिज़ा बनाने के लिए, देश में माहौल बिगाड़ने के लिए, और बाकी का वो नहीं दिखाते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि एक बार एक केस जम्मू कश्मीर का आया आर्टिकल 370 का ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, और आर्टिकल 370 पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा article 370 is likely to be permanent unless until abrogated by parliament, यानी कि 370 तब तक परमानेंट है जब तक कि पार्लियामेंट उसको एब्रोगेट नहीं कर देती। हमारे यहाँ की मीडिया ने उसको छापा कि article Supreme Court said that article 370 is permanent, यानी कि 370 परमानेंट है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। ऐसे ही आपको याद होगा कि वाजपेयी जी ने जब गोधरा कांड के दौरान विजिट किया था गुजरात का, तो मोदी जी के साथ, यानी कि उस समय के मुख्यमंत्री के साथ उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म होता है कि न्याय करे और सबका संरक्षण करे, और मुझे उम्मीद है कि नरेंद्र भाई मोदी वही कर रहे हैं। यानी कि ये पूरा स्टेटमेंट था, मीडिया ने दिखाया कि धर्म का पाठ पढ़ाने वाले वाजपेयी जी ने मोदी जी को पाठ पढ़ाया। यानी कि हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ की सेलेक्टिव मीडिया क्या नहीं करती। ऐसा ही ये मामला ऑनरेबल हाई कोर्ट का सामने आया। हाई कोर्ट में जावेद नाम के एक व्यक्ति ने बेल एप्लीकेशन लगाई और बेल एप्लीकेशन में उसने क्लेम किया कि मैंने बेल एप्लीकेशन में जो उसने बेल क्लेम की उसके आर्गूमेंट्स हुए। मैं आपको उसके फैक्ट बताता हूँ कि उन फैक्टों पर हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया। फैक्ट क्या है?
कि जब एफआईआर हुई लड़की लड़के के खिलाफ रेप की एफआईआर, सेक्शन 376 की एफआईआर हुई, जावेद नाम के लड़के, हिंदू लड़की और जावेद नाम का लड़का, उस हिंदू लड़की ने ये बयान दिया, जब 161 का 164 का बयान हुआ तो उसने बयान दिया कि जब हमारी दोस्ती हुई थी तो हमारे संबंध अच्छे थे, उसके बाद इन्होंने मुझे प्रॉमिस किया, यानी कि जावेद ने मुझे प्रॉमिस किया कि हम तुम्हारे साथ फिजिकल होना चाहते हैं, मैं तुमसे निकाह करूंगा, मैं तुमसे विवाह करूंगा। लड़की कहती है कि मैंने तब जब इन्होंने विवाह की गारंटी मुझे दे दी कि मैं तुमसे विवाह करूंगा, तब मैं इसके साथ फिजिकल हुई। इसके बाद जब विवाह के लिए मैंने कहा तो इन्होंने उसमें कंडीशन डाल दी, और कंडीशन ये डाल दी कि तुम्हें अगर हमसे विवाह करना है तो फिर तुमको इस्लाम स्वीकार करना पड़ेगा। मैं इस्लाम स्वीकार नहीं कर सकती, इसलिए मैं धारा 376 का मुकदमा लेकर आई हूँ कि इन्होंने गलत तरीके से मेरी कंसेंट ली और विवाह की कंसेंट ली, अब ये विवाह करने को तैयार नहीं है। जब मैंने, लड़की बयान देती है कि जब मैंने इनसे कहा कि मैं अपना धर्म परिवर्तन नहीं कर सकती, संप्रदाय परिवर्तन नहीं कर सकती, तुमको मुझसे विवाह करना होगा, तो इन्होंने मुझसे विवाह करने से मना कर दिया। यानी कि मेरे से जो कंसेंट ली गई वो फ्री कंसेंट नहीं थी, मेरे से जो कंसेंट ली गई वो धोखे से कंसेंट ली गई थी और तब मेरे साथ शारीरिक संबंध बनाए गए थे, इसलिए ये धारा 376 का मुकदमा बनता है। एक तो जाहिर सी बात है कि जिस संप्रदाय का उद्देश्य आबादी बढ़ाना हो, जिस संप्रदाय का उद्देश्य कन्वर्जन करना हो, जिस संप्रदाय का <clears throat> उद्देश्य धर्म परिवर्तन करवाना हो, वो इन के इन प्रकार ने लव जिहाद नाम का आजकल शब्द निकला हुआ है। लव जिहाद इसी को कहते हैं कि इन के इन प्रकार ने लड़की को किसी भी प्रकार से, चाहे दबाव बनाकर, उठाकर, गलत कंसेंट लेकर, उसको प्रलोभन देकर या उसको गलत तरीके से बरगला कर उसको किसी भी प्रकार से कन्वर्ट करना और विवाह करना। कन्वर्ट करने से पहले शारीरिक संबंध बनाना हो तो बना लो, फिर वो लड़की फंस जाएगी। अब कन्वर्जन करेगी ही और विवाह करेगी तो एक व्यक्ति बढ़ेगा जाति में, यानी कि संप्रदाय में, और उसके साथ जो 10 12 15 बच्चे पैदा होंगे वो भी सब पिता का नाम धारण करेंगे। यानी कि लव जिहाद के एक मामले में 10-12 लोगों को, को का, का परिवर्तन होता है और आबादी बढ़ती है। इस बात के लिए चूंकि उद्देश्य ये है चार निकाह करना, लड़की को धोखा करना, दे देना और लड़की के साथ गलत व्यवहार करना, और चूंकि वो एक, एक पत, एक पत्नीवादी नहीं होते, चार विवाह कर सकते हैं, इसलिए ये जो लव अफेयर दिखाया जाता है ये एक्चुअली लव अफेयर होता नहीं है। अगर ये लव अफेयर होता तो वाकई में लड़का लड़की ये कहते कि चलो हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, तुम अपना संप्रदाय रखना, हम अपना संप्रदाय रखेंगे। और जब कोर्ट मैरिज होती है तो वहाँ पर कोई भी संप्रदाय चेंज करने की आवश्यकता नहीं होती। वहाँ पर सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, एक आप भारत के नागरिक हैं और दूसरा आपकी आयु 18 वर्ष से ऊपर है और लड़के की आयु 21 वर्ष से ऊपर है। इन दो कंडीशन के अलावा तीसरी कंडीशन ये होती है कि दोनों की फ्री कंसेंट होनी चाहिए। इसके अलावा कोई इसमें किसी प्रकार की जोर ज़बरदस्ती नहीं होती और कोई रिलीजन का तो मैटर ही नहीं होता, यानी कि संप्रदाय कौन सा है, पंथ कौन सा है, जाति कौन सा है, धर्म कौन सा है, इससे कोई लेना देना होता ही नहीं है। अब अगर कोर्ट मैरिज कर लेंगे तो फिर चार निकाह कर नहीं सकते, क्योंकि as per Indian marriage act, मैं हिंदू मैरिज एक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, इस्लामिक मैरिज की बात नहीं कर रहा हूँ, as per Indian marriage act if you are married with a women then you can't do the another marriage without divorced her और विदाउट हर डेथ। या तो उसकी मृत्यु हो गई हो या फिर वो डिवोर्स ले चुकी हो, तभी दूसरा निकाह कर सक, दूसरा विवाह कर सकते हैं, अदरवाइज दूसरा विवाह करने की अनुमति नहीं होती। आपका रिलीजन कोई भी हो, यानी कि आप अगर मुसलमान हैं और मुसलमान होते हुए अगर आपने मुस्लिम लड़की से ही कोर्ट मैरिज की है, कोर्ट मैरिज के मतलब दो है, एक तो ये है कि निकाह आपने निकाह किया इस्लामिक रीति रिवाज से और जाकर आपने कोर्ट में रजिस्टर करवाई, तो इसको कोर्ट मैरिज नहीं कर कहते, ये रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज है। दूसरा है कि आपने न्यायालय में जाकर ही विवाह किया, यानी कि न्यायाधीश के सामने जो भी रजिस्ट्रार बैठा है, रजिस्ट्रार के सामने दो गवाहियां प्रस्तुत की और कहा हम विवाह करना चाहते हैं, आप दोनों ने वहां फ्री कंसेंट दी, अपनी आयु का प्रमाण पत्र दिया और आपने डॉक्यूमेंट्स पर दस्तखत किए और उन दस्तखत के बाद दो गवाहों के सिग्नेचर हुए। अब आप शादीशुदा हैं, कोई भी फॉर्मेलिटी करने की आवश्यकता नहीं है, किसी भी प्रकार के चक्कर लगाने की आवश्यकता नहीं है, किसी प्रकार से निकाह पढ़वाने की ज़रूरत नहीं है। और ये ये जो विवाह है ये इंडियन मैरिज एक्ट 1925 के तहत माना जाता है। मैं आपको बता दूं कि 1937 में शरीयत लागू करने से पहले, यानी कि अंग्रेज़ों ने जब शरीयत लागू की 1937 में, उससे पहले हिंदुस्तान के अंदर जो विवाह होता था वो इंडियन मैरिज एक्ट से ही होता था, सक्सेशन होता था इंडियन सक्सेशन एक्ट से होता था। 1937 में शरीयत पार करने पास करने की ज़रूरत इसलिए अंग्रेज़ों को पड़ी क्योंकि वो हिंदू और मुसलमान को लड़ा रहा था और हिंदू और मुसलमान को तब तक नहीं लड़ाया जा सकता जब तक कि उनको कानूनी संरक्षण न दिया जाए, उनकी पहचान अलग न की जाए। अब चूंकि मुसलमानों को 1937 में भारत में शरीयत लागू करके पहचान दे दी गई, इसलिए अब वो अपनी पर अड़े और बाकी इंडियन मैरिज एक्ट को डिफंक्टेड कर दिया गया। आज भी अगर कोई दो रिलीजन, दो कास्ट के लोग कोर्ट में मैरिज करते हैं या सेम कास्ट के लोग, सेम रिलीजन के लोग कोर्ट मैरिज करते हैं, तो वो फिर हिंदू मैरिज एक्ट या इस्लामिक विधि से बंधे हुए नहीं होते, वो अब बंध जाते हैं इंडियन मैरिज एक्ट से। और इंडियन मैरिज एक्ट कहता है कि आप दूसरा निकाह दूसरा निकाह या दूसरा विवाह नहीं कर सकते। तो अब लड़का अगर उसने फिजिकल हो गया लड़की के साथ, हिंदू लड़की के साथ फिजिकल हो गया और लड़की ने कंसेंट दे दिया था, तो अब अगर इस हिंदू लड़की और मुस्लिम लड़के का विवाह हो सकता है बिना रिलीजन चेंज किए, तो इनको कोर्ट मैरिज करनी पड़ेगी।
और कोर्ट मैरिज करने के लिए अगर ये जाएंगे तो फिर वो इंडियन मैरिज एक्ट के तहत मैरिज करेंगे, और इंडियन मैरिज एक्ट के तहत अगर मैरिज हुई तो तलाक भी नहीं दिया जा सकता, ट्रिपल तलाक की तो बात बहुत दूर की है, तलाक भी नहीं दिया जा सकता और दूसरा निकाह भी नहीं किया जा सकता। यानी कि अगर वो उस लड़की को छोड़ना चाहता है तो उसको न्यायालय में पिटीशन डालनी पड़ेगी और वहाँ से तलाक की डिग्री हासिल करनी पड़ेगी। और अगर वो दूसरा निकाह करना चाहता है तो पहली वाली बीवी को उसको डिवोर्स देना पड़ेगा, और पहली को डिवोर्स देने के लिए ट्रिपल तलाक या तलाक लागू नहीं होता, इसलिए वो डिवोर्स न्यायालय में ही होगा। यानी कि अब राह उतनी आसान रहने वाली नहीं है। लेकिन जिसका उद्देश्य गलत करना हो वो कभी भी कोर्ट मैरिज करने के लिए एग्री नहीं होगा, वो कभी भी न्यायालय जाने के लिए एग्री नहीं होगा। वो सदैव ये कहेगा कि तुम अपना रिलीजन चेंज करो और रिलीजन चेंज करके हमारे रिलीजन में आ जाओ, मौलवी निकाह पढ़ेगा और मौलवी निकाह पढ़ के हमारा निकाह करवा देगा। इस निकाह में हमको तलाक देने का अधिकार होगा और तुम्हारे साथ साथ तीन और विवाह साथ में रखने का अधिकार होगा। और अगर पांचवा विवाह भी करना पड़े तो वो पांचवा विवाह इलीगल नहीं होगा, इर्रेगुलर होगा, यानी कि वाइफ इन वेटिंग, पांचवा छठा सातवां वाइफ इन वेटिंग होगा। अगर तुमने ज़्यादा खिचपिच की तो तुमको वो तुरंत तलाक देगा और तलाक देने के बाद जो वेटिंग में पांचवी बीवी है वो चौथी बन जाएगी और वो लीगल हो जाएगा, यानी कि वो ऑथराइज्ड हो जाएगा। ये एक व्यवस्था है। इसलिए इस लड़के के लिए जब कोर्ट में, जब इसके खिलाफ तीन सौ छिहत्तर का मुकदमा हो गया, इसकी गिरफ्तारी हो गई, तो हाई कोर्ट में ये बेल मांगने के लिए गया। बेल मांगते समय जब आर्गूमेंट हुए तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने आर्गूमेंट किया कि भाई इसने जो फिजिकल किया था वो कंसेंट तो थी, लेकिन ये फ्री कंसेंट नहीं थी, कंसेंट बाय fraud थी। और consent by fraud, consent by misrepresentation, ये वैलिड कंसेंट नहीं होती, और चूंकि वैलिड कंसेंट नहीं होती इसलिए ये fraud से कंसेंट मानी जाएगी, और fraud से कंसेंट जो मिल जो ली जाती है उस मामले में रेप का केस फाइल होता है। हाई कोर्ट के सामने एक आर्गूमेंट होते समय हाई कोर्ट में अब जो मुद्दा फंसा, ये बेल की बात कर रहा हूं, ये रेगुलर हियरिंग नहीं हो रही, बेल का मुद्दा है। बेल मांगते समय पार्टी ये कह रही है कि हमने कंसेंट दी, हमने कंसेंट ली, यानी कि हमने कोई जोर ज़बरदस्ती इनके साथ नहीं की, हमने कोई इनको बरगलाया नहीं, हमने इनको कहीं दूसरे रास्ते पर नहीं ले गए, हम इनको कंसेंट से इनके साथ सेक्सुअल ऑफेंस, सेक्सुअल रिलेशन बनाया। अब मैंने, मैं विवाह करने के लिए भी तैयार हूं, मैंने विवाह का प्रॉमिस किया था, मैं विवाह करने को तैयार हूं इनसे, लेकिन ये स्वयं विवाह नहीं कर रही हैं। कोर्ट के सामने आर्गूमेंट देते समय उसने कहा कि लड़की की तरफ से, इनके पब्लिक प्रोसिक्यूटर कह रहा है कि इन्होंने उसके सामने शर्त रख दी, और शर्त ये रखी कि तुमको इस्लाम कबूल करना पड़ेगा तो हम तुमसे निकाह करेंगे, अगर इस्लाम कबूल नहीं करोगे तो हम निकाह नहीं करेंगे। यानी कि ये कंसेंट फ्री कंसेंट नहीं है। कोर्ट ने कहा कि ये कंसेंट जो है, इस कंसेंट में कंडीशन बाद में चुकी आई है, और इस्लाम स्वीकार करने की कंडीशन आई है, इसलिए यहाँ पर कंसेंट बाय fraud नहीं कहा जा सकता, अतः मैं इनको बेल ग्रांट करता हूँ। ऑनरेबल जस्टिस आलोक माथुर ने इनको बेल ग्रांट की। सारे सारे के मीडिया हाउसेस ने इसको बताया कि कोर्ट ने कहा कि इस्लाम कबूल करने की कंडीशन fraud नहीं है, यानी कि सेक्सुअल रिलेशन बनाते समय निकाह करने का प्रॉमिस किया, बाद में उसने ये कहा कि हम तुम हमसे तुमसे तभी निकाह कर सकते हैं, कंडीशन डाल दी, तो वो कंडीशन अपने आप में fraud नहीं है, ये कोर्ट ने कहा। साथ में कोर्ट ने ये भी कहा कि देखिए कोर्ट के किसी भी प्रोसीडिंग में एप्लीकेंट को हाजिर रहना होगा, बेल देते समय ये कहा, बेल के कमेंट हैं इसलिए इनको हाजिर रहना होगा। साथ में उसने ये कहा कि हमारे द्वारा किया गया कोई भी कमेंट ट्रायल कोर्ट पर बाध्य नहीं है, यानी कि जो हमने कमेंट किया है ये कंसेंट फ्री है या नहीं है, ट्रायल कोर्ट अपनी मेरिट पर डिसाइड करेगा, ट्रायल कोर्ट पर इस कमेंट का, इस ऑब्जर्वेशन का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और ये ऑब्जर्वेशन या ये जो कमेंट है ये बाइंडिंग नहीं होगा। अब ये तो बताया नहीं कि ये बेल के लिए कोर्ट ने इनिशियल कमेंट किया था कि मुझे लगता है कि इस मामले में fraud नहीं है, जहां तक प्राइमा फेसाई मुझे लगता है, इसलिए मैं बेल ग्रांट करता हूं। जबकि कोर्ट ये कह रहा है कि प्रॉपर ट्रायल चलेगा। हम सब जानते हैं कि बेल में थोड़े से आर्गुमेंट होते हैं और प्रॉपर ट्रायल चलेगा, प्रॉपर ट्रायल के दौरान जो बातें आएंगी उनके आधार पर जजमेंट होगा और उस जजमेंट में वो fraud था या नहीं था प्रॉपर मेरिट पर डिसाइड होगा। एक बात तो जहां तक मेरा ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि कंसेंट का जो मामला रहता है वो कंसेंट एड आइडम होनी चाहिए। कंसेंट एड आइडम हम आईपीसी से नहीं उठाते, कंसेंट एड आइडम हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से उठाते हैं, यानी कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को बहस करते समय कंसेंट एड आइडम का मैटर उठाना था। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का सेक्शन 13, 14, 15, 16, 17 और 18 का मामला था, बल्कि 19 का भी कह लीजिए। तो ये फ्री कंसेंट नहीं है, इसलिए ये एग्रीमेंट नहीं माना जाएगा। कब होता है? कोअर्सियन से, जबरदस्ती बंदूक दिखाकर उससे कंसेंट ली गई हो, या फिर अनड्यू इन्फ्लुएंस में कोई प्रभाव में कंसेंट ली गई हो, या फिर fraud करके कंसेंट ली गई हो, या फिर मिसरिप्रेजेंटेशन से कंसेंट ली गई हो, और या फिर मिस्टेक से कंसेंट ली गई हो, यानी कि जो बात की कंसेंट ली गई है वो बात थी ही नहीं। अगर इनमें से कोई भी कंसेंट रहती है तो ऐसा एग्रीमेंट वॉइडेबल होता है, ऐसा एग्रीमेंट वैलिड नहीं माना जाता अगर एक पार्टी इस पर शिकायत करती है तो। और ये कंसेंट मिसरिप्रेजेंटेशन की या कंसेंट कोअर्सियन की या कंसेंट अनड्यू इन्फ्लुएंस की या कंसेंट fraud की, ये कंसेंट सभी, चूंकि fraud और मिसरिप्रेजेंटेशन में इतना सा फर्क है कि fraud जो है जानबूझकर पहले से किया जाता है, मिसरिप्रेजेंटेशन कार्य हो जाता है उसके बाद का की सिचुएशन है। लेकिन इस मामले में साफ दिख रहा है कि लड़के ने जो कंसेंट दी है ऐसी कोई बाध्यता नहीं, क्योंकि इंडियन मैरिज एक्ट यहाँ पर रखा हुआ है और इंडियन मैरिज एक्ट में ये व्यवस्था है कि दो रिलीजन के लोग एक साथ विवाह कर सकते हैं, दोनों का विवाह इंडियन मैरिज एक्ट से हो सकता है। इसलिए ऐसी कोई कंडीशन लगाना ये अपने आप में सिद्ध करता है कि prima facie there was the fraud at the time of taking the consent of the women. महिला की कंसेंट लेते समय उसके मस्तिष्क में fraud चल रहा था। इसलिए प्राइमा फेसाई भी अगर हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से कंसेंट उठाते हैं तो ये फ्री कंसेंट नहीं है, और चूंकि फ्री कंसेंट नहीं है इसलिए यहाँ पर ये कमेंट उचित नहीं होगा कि ये फ्री कंसेंट, ये, ये कंसेंट की कैटेगरी में आता है, ये कंसेंट बाय fraud की कैटेगरी में नहीं आता। मुझे लगता है कि इस पर जब ट्रायल कोर्ट ट्रायल लेगा तो उस समय ट्रायल कोर्ट प्रॉपर हियरिंग करते समय इन चीज़ों का ध्यान रखेगा। ये मामला अयोध्या का है, अयोध्या से मतलब फैज़ाबाद का है और फैज़ाबाद में ही ये प्रकरण हुआ, फैज़ाबाद कोर्ट में ही, फैज़ाबाद की अदालत में ही ये मामला चल रहा है और फैज़ाबाद में ही चार्जशीट बनी। मुझे लगता है कि इस मामले में और ये जो मैसेज है ये पूरे हिंदुस्तान के बच्चों को, बच्चियों को सुनाना चाहिए ताकि उनको पता लगे कि क्या-क्या खेल कौन-कौन से लोग खेलते हैं। योगी आदित्यनाथ जी ने इन मामलों पर एंटी कन्वर्जन लॉ लागू किया है जो बहुत सारे कोर्टों में लिस्पेंडेंस है और कोर्टों को ये लगता है, इसमें बहुत सारे टिप्पणियां कोर्टों की आ चुकी हैं जिससे ये लगता है कि कोर्टों को ये कानून अच्छा नहीं लगा। लेकिन अब मेरिट तो मेरिट है, कोर्ट में वो चैलेंज्ड भी हैं, कोर्ट डिसाइड करेंगे कि इन कानूनों में कितना अच्छा और कितना ख़राब है, वो भविष्य बताएगा। लेकिन मुझे लगता है ये जहाँ तक कंसेंट का मामला था, ये कंसेंट बाय fraud या मिसरिप्रेजेंटेशन या not by the free consent का मामला है। कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन किया, उसको ऑब्लाइज किया जाता है, लेकिन ट्रायल कोर्ट में ट्रायल चलते समय ये चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए कि कंसेंट हमें कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से उठानी चाहिए, ना कि आईपीसी से। आपने मुझे सुना, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।